भारत में कई ऐसे मंदिर है जो कई चमतकार और रहस्यों से भरे हुए हैं। भारत में हजारों चमतकारी मंदिर है और हर मंदिर से जुड़ी एक कहानी है जिस पर लोगों की आस्था होती है। ऐसा ही एक शिव मंदिर है जहां शिवलिंग में अपने आप ही होता है जलविश जारखन को राम के काल में दंड कारणिय का शेत्र कहा जाता था। यह उस काल में रिश्यों की तपभूमी थी। घरे जंगलों से घरे इस शेत्र में कई रिश्यों के आश्रम थे जहां देवता उनसे मिलने आते थे। इसी जारखन में राम गड जिले में एक चमतकारी शिव मंदिर है जिसके बारे में कहा जाता है कि इसके चमतकार को देखकर अंग्रेज काल में अंग्रेजों की आखे फटी की फटी रह गई थी। इस मंदिर की कहानी और प्रसिद्धी आज भी दूर दूर तक फैली हुई है जारखन के राम गड में स्थित इस प्राचीन मंदिर शिव मंदिर को टूटी जर्ना के नाम से जना जाता है मंदिर में मौजूद शिवलिंग पर अपने आप ही 24 घंटे जलाविशेक होता रहता है आश्र चकित करने वाली बात ये है कि यह जलाविशेक कोई और नहीं बल अबी से अपने आप पानी की धारा उनकी हतेलियों से होती हुई शिवलिंग पर गिरती है यह आज भी रहसे बना हुआ है कि आखिर इस पानी का स्त्रोत कहां है कहां जाता है इस मंदिर की जानकारी पुराणों में भी मिलती है इस प्राचीन मंदिर का इतिहास 1925 से जुड अंग्रेजों ने यहां पूरी खुदाई की और उन्हें मंदिर पूरी तरह से नजर आने लगा मंदिर के अंदर भगवान भरेनात का शिवलिंग मिला और उसके ठीक उपर मागंगा की सफेद रंग की प्रतीमा मिली प्रतीमा के नाबी से आप रूपी जन निकलता रहा ज जो उनके दोनों हातों की हतेली से गुजरते हुए शिवलिंग पर गिर रहा था यही नहीं यहां लगाए गए तो हैंड़ पॉम भी रहस्यों से गिरे हुए हैं यहां लोगों को पानी के लिए हैंड़ पॉम चलाने की जरुत नहीं पड़ती बलकि इसमें से अपने आप ह मंदिर में श्रद्धालों का ताता लगा रहता है लोग दूर दूर से यहां पूजा करने आते हैं भक्त मानते हैं कि यहां सच्चे दिल से मांगी गई मुरादे सदैफ पूरी होती हैं श्रद्धालों का कहना है कि टूटी जर्णा मंदिर में जो कोई भक्त भगवान के बुद रूप के दर्शन कर लेता है उसकी मुराद पूरी हो जाती है भाक्त शिवलिंग पर गिरने वाले जल को प्रसाद के रूप पे ग्रहन करते हैं और इसे अपने घर ले जाकर रख लेते हैं कहते हैं इस जल में इतनी शक्तिया सवाहित है कि इसे ग्रहन करने के साथ ही मन शान्त हो जाता है और दुखों से लणने की ताकर दुल जाती है दोस्तों अगर आपको इस मंदिर के दर्शन करने का अफसर मिले तो इस अफसर को चूकिएगा मत अगर आपको हमारी एक हास जानकारी अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक करे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे इसे ज्यादा से ज्यादा शेर करे और साथ ही कमेंट बॉक्स में ओम नमस्षिवाय लिखना ना भूले